दोस्तो आप सब जानते हैं कि जब हम पूरा दिन महनत करते हैं सुभे से साम तक क्लाइंट से बात करते हैं फोन पे बात करते हैं और पूरे दिन में 100-200 कॉल करने के बाद भी क्लाइंट हमें अपॉइंट्मेंट नहीं देता है पूरा महिना निकल जाता है, पूरे महिने हम calling करते हैं, पूरे महिने हम client से बात करते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी हमारी appointment नहीं बन पाती है महनत करते हैं, जाके लोगों से मिलते हैं, बात करते हैं, लेकिन फिल भी appointment नहीं मिल पाती है, क्यों, ऐसा क्या है तो दोस्तो आज की ये वीडियो आप लोगों के लिए खास होने वाली है, हर एक उस insurance agent के लिए खास होने वाली है, जिसका सपना है MDRT COT करना, तो अगर आप भी एक insurance agent है, आप भी MDRT COT करना चाहते हैं, और आप भी चाहते हैं कि client से कैसे appointment fix करें, client से कैसे meeting fix करें, तो ये व आज की इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं, नमस्कार दोस्तो मैं अमित्या गया है and you are watching my YouTube channel, और अगर आप मेरे YouTube channel पर पहली बार जुड़े हैं, तो चैनल को subscribe करना बिलकुल ना भूले, और side में जो आपको bell icon दिखाईते रहा है, उस पर जाकर notification को all पर set करें, ताकि आने करने के बावजूद भी हमेरे result output zero निकलता है, result नहीं निकल पाते हैं, कहीना कहीं तो कमिया है, कहीना कहीं तो कुछ प्रब्लम है कि client हमें appointment नहीं दे पा रहा है, client से हम पूरा दिन महनत करते हैं, सुबे से बैठ जाते हैं काम करने के लिए और साम तक हम काम करते रहते हैं, साम तक हम data पे call करते रहते हैं, अपने पुराने client से बात करते हैं, लेकिन फिर भी client हमें appointment नहीं देता है, client मिलने के लिए time नहीं देता है, पूरा महीना निकल जाता है, पूरा महीना काम करते करते निकल जाता है, लेकिन business नहीं आता है, meeting नहीं मिलती है, business तो तब आएगा जब क्लाइंट हमें मिटिंग देगा, क्लाइंट मिटिंग देने को ही तयार नहीं है, तो दोस्तो आपको कही ना कही समझना होगा कि कुछ ना कुछ तो कमी है, कुछ ना कुछ तो गलती हो रही है, जो क्लाइंट हमें अपोइंटमेंट नहीं दे रहा है, कुछ ऐसी गलती हम कर रहे हैं जो client appointment देने के लिए ready ही नहीं होता है तो आज मैं आपको जो बताने वाला हूँ in points को आप note कर लें ध्यान रखें इन चीज को जब आप client से बात करें इन चीजों का हमेशा ध्यान रखें तो आपको जरूर इसमें सफलता मिलेगी दोस्तो हम शुरुआत करते हैं अपने पहले point से और पहला point क्या है आपने एकसर देखा है कि जब आप suppose रात को आप सो रहे हैं या दिन में आप सो रहे हैं और आपके पास कोई call आ जाती है आपकी family में आपके relative कोई phone करते हैं आपको और आप सोते हुए phone को pick करते हैं और hello बोलते हैं तो सामने से क्या सुनने को मिलता है क्या सो रहे थे क्या आप आप नीन में थे क्या अभी आप सो रहे हो साइद उसको कैसे पता चला उसको आपकी आवाज से पता चला आप अगर गाड़ी चला रहे हो आप ट्रेवल कर रहे हो आप गाड़ी चला रहे हो और गाड़ी चलाते चलाते किसी का फोन आ जाता है तो वो समझ जाता है वो समझ जाता है कि आप कहीं बिजी है तो क्या बोलता है आपको साइद आप बिजी है जब आप कहीं मार्किट में ह होते हो और पीछे से सोर सराबा हो रहा होता है होन्स की आवाज आती रहती है आपका कोई रिस्तेजार आपका कोई रिलेटिव आपको फोन करता है या फिर आपकी वाइफ आपको फोन कर रही है तो क्या होता है आपको बोलते हैं आप कहीं बहार मार्किट में हैं तो सामने व तो दोस्तों सबसे पहला जो interaction होता है आपका client से वो होता है phone call के द्वारा, जब आप client को outgoing call करते हैं, जब आप client को phone करते हैं, तो client से आपका interaction होता है, client आपका phone pick करता है और आप मुस्कुराते वे client से बोलते हैं, कि sir good morning, sir मैं नहा बात कर रही हूँ L.I.C.O. of India से, sir मैं तो अपने आप में आपके face पर smile होनी चाहिए दूसरा जो point है दोस्तों, दूसरा point है कि हम लोग बहुत ज़्यादा सोचते हैं, ज़रूरत से ज़्यादा सोचते हैं, हमारा दिमाग को ज़्यादा ही काम करता है, जब आप client से बात करते हैं, उससे पहले ही हम सोचते रहते ह कार हम client को phone तो कर रहे हैं, पता नी client क्या बोलेगा, हम 50 call कर चुके हैं, output नहीं निकल ला है, हम सोचते हैं कि हम अब client को phone करेंगे, पता नी client रास्ते में होगा, client travel कर रहा है, client meeting में है, client doctor के पास है, हम कुछ ज़्यादा ही सोचते हैं, ज़्यादा मस सोचो भई, आप call करो client को, आप बेजी ज़्याद को करो client को, इतना मस सोचो, इतना दिमाग को मत दोडाओ, दिमाग को बस इस तरफ दोडाओ कि हमें appointment निकाल नहीं है, किसी तरीके से हमारा focus सिर्फ appointment निकालने में है, ना कि ये सोचने में कि client क्या बोलेगा, तो इतना नहीं सोचना है, आपको दि हो गए बताना, start कर दिया, गाड़ी start हो गई, ऐसा नहीं, आप client से पहले permission लें, कि sir क्या ये सही समय आपसे बात करने के लिए, कि sir क्या मैं आपसे इस समय पर बात कर सकता हूँ, वो बोलेगा, अगर busy है, तो वो बोलेगा, मैं busy हूँ, आप बात में बात कर दिया, तो आप पूछ सकते हो, कि sir बाद में मैं सामको 6 बजे call कर सकता हूँ आपको, या 7 बजे call कर सकता हूँ, तो आप client से पहले permission लें, कि क्या ये सही समय है client से बात करने के लिए, ना कि बस शुरू हो गए phone पे, और client से बात करना इसा नहीं, जब तक client आपको permission ना दे, आपको शुरू comment के लिए मुझसे बात कर सकते हैं, तो इस चीज़ का खास ध्यान रखे हैं, हमेशा client से permission जरूर लें, अब दोस्तों बात करते हैं, point number 4, point number 4 क्या है, कि जब आप client से बात करते हो, तो कभी भी phone पे salesman की तरह treat ना करें, client को ये नहीं लगना चाहिए, कि आप अपना product बेशन के लिए phone कर रहे हो, हमेशा कभी भी client से salesman की तरह treat ना करें, उससे एक consultant की तरह treat करें, उससे उसको उसके फाइदे से मतलब है, ना कि उसको policy के फाइदे से मतलब है, उसको policy के benefit से मतलब नहीं है, उसको अपने benefit से मतलब है, कि उसका क्या benefit होने वाला है, तो हमेशा policy के benefit ना बताके इस चीज पे फोकस रखें कि इस product को अगर client लेता है तो उसको क्या benefit होगा इस policy को लेने से client को क्या benefit होगा यह policy उसके बच्चे के future के लिए है उसके बच्चे का future के लिए यह policy कैसे beneficial होगी उसकी family के लिए यह insurance policy क्यों ज़रूरी है, तो उसको जब तक इस चीज का एसास नहीं होगा, कि इस product को लेने से उसका क्या फाइदा होगा, तो वो आपको कभी भी entertain ही करेगा, वो आपको कभी भी appointment नहीं देगा, तो हमेशा product के benefit ना बताके, policy के benefit ना बताके, आपको क्या बताना है, client के benefit बताना है, कि client को इस product के क्या benefit हो सकते हैं, दोस्तों अगला जो point है आप लोग जो अकसर करते हैं, अकसर हम लोग क्या करते हैं, कि जब client से बात करते हैं, तो client को हम चाहते हैं, कि client हम से phone पर ही policy खरीद ले, client हम से phone पर ही पूरा plan समझ ले, बस हमें अपने documents mail कर दे, whatsapp कर दे, हमें उसके पास जाना ही ना पड़े, अकसर ऐसा होता है, अकसर आप लोग ये गलती करते हो, तो आपको कभी भी client से ये एक्सपेक्ट करनी है, कि client phone पे ही आपका product खरीद ले, कभी भी अपने product को phone पे explain करने की कोशिस ना करें, कभी भी अपनी policy को phone पे बताने की कोशिस ना करें, क्योंकि policy खरीदने में, product खरीदने में किसी का interest नहीं है, जब आपका sales executive, जब आप खुद client के पास जाएंगे, उसको समझाएंगे कि ये product खरीदने का उसको क्या benefit होगा, तब तक वो product नहीं खरीदेगा, तो आपको ध्यान रखना है कि कभी भी phone पे product बेचने की कोशिस ना करें, हमे लेने का उसको क्या benefit होने वाला है, ये product उसकी family के लिए ज़रूरी की होगा, तो हमेशा कोशिस ये ना करें कि client आपका phone पे ही product खरीद ले, client को आप phone पे ही product explain कर दे, ऐसा नहीं करना चाहिए, आपको product explain नहीं करना है phone पे, आपको client से appointment लेनी है, अगला जो point है दोस्तों, आ कब मत पूछो से, उसको आपको, उसके पास option छोड़ना ही नहीं आपको, अगर आपने छोड़ दिया वो बताएगा, ये मैं बताऊंगा आपको जब मेरे पास time होगा तब बताऊंगा, अभी मैं busy सरला हूँ, मैं अभी आपसे नहीं मिल सकता हूँ, तो आपको उसको option नही मुझसे मिलीजिये, या फिर आप उसको बोल सकते हो कि सर सेटरड़ या संड़े में मैं आपसे evening में मिलूँ या फिर मैं आपसे afternoon में मिल सकता हूँ, अगर आपने client के उपर छोड़ दिया, कि सर कब मिलोगे, तो client कभी नहीं मिलेगा, वो आपको कभी phone नहीं करेगा, तो आ मैं दोपर में आपसे मिलूँ या साम को आपसे मिलूँ, तो आपको इस तरीके से बात करिए, ना कि यह कि सर आप मुझे बता दें, कि सर आपसे कम मिल सकता हूँ, इस तरीके से आप बोलेंगे, तो आपको कभी भी appointment नहीं मिलेगी, आपको कभी भी time नहीं मिलेगा, तो हमे है ना तो आपने client को एक fixed time दिया आपने client को एक fixed date बताई किसर इस तरीक में मिल सकते है क्या अगर आप बोलोगे कि कब मिलोगे तो कब कभी भी नहीं आएगा client आप से मिलेगा ही नहीं फिर तो इस तरीके से आप client से बात करें दोस्तों अगला जो point है client को कभी भी ऐसास यह नहीं होना चाहिए कि आप clients का time waste करने के लिए जा रहे हो client को लगे कि भाई आपने client से 20 minute का समय मांगा है आपने client से phone पे बात की आपने client को बोला कि sir मैं आपका सिर 20 minute लूँगा क्योंकि मेरे पास सिर 20 minute का ही समय है 20 minute के बाद मेरी दूसरी appointment है आपकी कलोनी में है मुझे अपनी दूसरी meeting में जाना है बस मैं आपको सिर 20 minute दे सकता हूँ तो sir आप मुझे सिर 20 minute का समय दे दीजिए ताकि उस 20 minute में मैं आपको बता पाऊं कि आपको insurance क्यों लेना चाहिए insurance की ज़रत आपको क्यों है क्यों आपकी family में आपके बच्चे के future के लिए insurance policy ज़रूरी है सर मैं आपको ये बिल्कुल नहीं बोलना हूँ मैं कोई आपको product sale करने के लिए नहीं आ रहा हूँ मैं आपको ये समझाने के लिए नहीं आ रहा हूँ का कुछ पता नहीं है, तो आप मुझे सिर्फ 20 मिनट का समय दीजे, मैं आप से 21 मिनट भी नहीं लूँगा, मैं शिर्फ आप से 20 मिनट लूँगा, तो सर मेरे कहने से आप 20 मिनट दीजे, बाकी आपको जो अच्छा लगे उसके बाद आप decision ले सकते हैं, तो client को लगेगा कि ह हाँ यार ये बिल्कुल अपने time का पाबंध है, और सर जैसे आप बात करते है client से, कि सर मैं आपके पास ठीक 10 बजे पहुच जाऊंगा, और 10 बज कर 20 मिनट तक का मेरे पास समय है, उसके बाद मैं आपके घर से निकल जाऊंगा, तो उसको लगेगा कि यार ये तो के बारे में कुछ समझ सकता हूं, कुछ अच्छी बात सीखने को मिलेगी, तो client आपको appointment दे सकता है, तो ये चीज़े आपको ध्यान रखने हैं दोस्तों, ये सब चीज़े आपके एक जो convey message करता है client के उपर, client के उपर क्या effect छोड़ता है, client से appointment कैसे लेनी है, ये सब चीज़े अगर आप follow करेंगे, तो client आपको appointment दे सकता है, आपको लगता है कि client से आप बात किये जा रहे हो, बात किये जा रहे हो, client मना कर रहा है, उसको हटा दीजे, वो आप अपना time waste कर रहे ह time आपको waste नहीं करنا है, आपको अपना time बिलकुल waste नहीं करना है, आपको अपना समय लगाना है, अपनी closing पर, अपने calling पर, अपने client पर, जो आपको लगे कि हाँ ये client हमें अच्छा लग रहा है, बात करके पता चिल जाता है, उस client को आप follow में रखे, जो client आपको delay करता जा तो दोस्तो इस तरीके से आप इन चीजों का ध्यान करके क्लाइंट से अपोइंटमेंट फिक्स कर सकते हैं दोस्तो अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब करें हमारे इस यूट्यूब चैनल को ताकि आने वाले समय में आपको हमारी हर एक वीडियो का नोटिफिक्सन टाइम टू टाइम मिलता रहे और साइड में नोटिफिक्सन बैल को भी औल पर सैट करें और संडे रात 9 बजे में अपना लाइफ प्रोग्राम लेकर आता हूँ